तो देखे सबसे पहले धन तेरस और दिपावली की हार देख्षिप काम ना है नमस्कार मैं हूँ रेखा मेरी सुपर समय आप लोगों का स्वागत है और देखे दिपावली है और घर पर लड़ू ना बने तो अधूरा सा लगता है तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही जब कीजिएगा अच्छे लगे तो लाइक को शेर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिएगा बैल आइकन को प्रेज जरू कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके तो चलिए बना लेते हैं बेसन की बहुत ही जबरद कीजिएगा मैंने यहां पर जो रेगलो इस्तिमाल करते हैं बारिक वाला बेसन उसी का इस्तिमाल के आए और उसे से आपके लड़ू इन एकदम हलवाई जिसे दानेदार बनेंगे तो दानेदार बनाने के लिए हलवाई लोग इसमें तगार या बूरा डालते हैं तो वह ह आधा कब इसमें पानी डालेंगे पानी बहुत जान नहीं डालना है और अब इसे लगातार चलाते हुए हमें इसे मेल्ट करना होगा गयास को यहां पर एकदम स्लो रखना है फूल बिल्कुल मत कीज़ेगा स्लो गयस रखेगा चीनी जो है न अपने आप मैल्ट होती जाए इसे तोड़ा चलाते रहिएगा और यह देखें मैं इसे लगातार चला रही हूँ चीनी जो है न हलकी से मेल्ट हो गई है लेकिन अच्छे से मेल्ट होना है बड़िया सा इसमें उबाल आएगा और गयास को फूल मत कीज़ेगा इस बद का ध्यान रखेगा यहां देखें चीनी जो है न अच्छे से मेल्ट हो गई है अभी मैं इसे लगातार चला रही हूँ पड़िया सा इसमें उबाल भी आ रहा है और यह मिंटों भी बन जाती है बहुत साथ समय लगता ही न इसे बनाने में तो आप इसे मार्केट से भी ले सकते हैं लेकिन इजिली घर पर बन पर आप देख़े किससे ईस जाग बन रहे हैması बड़े बड़े से जाग बन रहे है मैं मैंआको इससे न रही हो गई है देख़े में हैम आपको इससे पास से दिखना इखें। अब इसे लगातार चला रही हूं, गेस को यहाँ पर मैंने slow ही किया हूँ है, full gas नहीं किया है, देखें, मैं आपको इस तरह से भूंद गिर रही है तो तार सा बन रहा है, यह देखें, बस ऐसा है आपको इसे पकाना है, बहुत ज़्यदा इसे नहीं पकाना है, वहना इसका color ज़ाधा डार पोजाएगा और यह देखे किस तरह से साइड में जम रही है जो आपको दिख रहा होगा देखे बहुत इजीली बन जाती है यह यह देखे मैं आपको फिर से दिखा रहे है उस तरह से और जब यह ऐसे जम नहीं लग जाए ना तब आपको क्या करना है इसमें बागातार इस से चला रहे हूँ इसमें इक चमक सी आएगी और टेश भी अच्छा होगा त्यापर आद्धा चमच घी डाल करें है बारिका बने ऐसे लगातारわかरना है जया यह देखे और यहां देखे, मैं इसे लगातार चला रही हूँ, और चलाते जाएए इस तरह से, और यह अपने आप जबने लग जाएगा, और तीरे तीरे बिखरने लग जाएगा, एकदम बूरा तगार बन जाएगी आपके गर परी, बहुत इसी ली, यह देखे, इस प्रोसेस को बनन चलाती है अब यहां देखे, जो बूरा यहां किस तरह से बन गया, और बहुत अच्छा लगए है, अब यहां पर क्या करेंगा, चन्नी ली यह मैंने, उसमें से चान लेंगे, ताकि क्या सकी करेंगे, मैं मिक्सटी के जार में डालकर पीस लेंगे, तो पहले क्या करते मैं सारी बूरा को चान लेती हूँ ताकि जो भी डेलिया थोड़ी बूत रहे गई हो वो उपर ही रह जाएगी अब यहाँ देखे थोड़ा सा जो बचा था मैंने मिक्सी के जार में डाल दिया और इसे पीस कर इसे भी इस तरह से चान कर इसमें डाल दूँगे अब यहाँ द गी के यहाँ पर कम भी कर सकते हैं यहाँ जादा भी डाल सकते हैं तो गी मैंने पूरा नहीं डाला है थोड़ा सा डाल दिया है और इसे डालने के बाद आपको क्या करना है जो हमने बेसर मापकर रखा था वो सारा बेसर इसमें डाल देजेगा अब यहाँ पर इसे आपको लगातार चलाते हुए भूनना है, तो यहाँ पर गी हम थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे इसमें, आप भी थोड़ा सा गी डाला है मैंने, और अच्छे से इसे मिला रही हूँ, मिलाने के बाद कैस को यहाँ पर मैंने स्लो किया हुआ है, आप अपने उसार कम या ज करता जाती है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इसे भूनने के लिए एक और तरीका बताती हूँ, मैं आपको यहाँ पर सबसे पहले मैं थोड़ा सा गी और डाल रही हूँ उसमें, यह देखें, और थोड़ा गी है जो मैं और बाद में डालने वाले हूँ, अब आपको यह जो डलिया थी, सारे जो इसमें बने हैं यह दलिया उन्हें तोड़ लिजें इस तरह से, इस तरह से मैश करेंगे तो आपको बेशन भूनने में बहुत आसानी होगी, आपका बेशन एक दम बारिक हो जाएगा, भूनने में आपको बिलकुल भी दिकत नहीं आएगी, त इस तरह से लगातार चलाती जारी हूँ, जब यह इस तरह से बन जाता है, थोड़ी डलिया बनती है, तब भूनने में थोड़ी से दिकत आजाती है, यानि कि हमारे हाथ दुखने लगाता है, जाता है, लेकिन जैसे जैसे यह भूनेगा, घी को रिलीस करने लगेगा, तब आपको बिलकुल भी दिकत नहीं आएगी, एक दम बढ़िया हल्वे की तरह यह भूनने लगेगा, यहाँ देखे किसरा से डलिया बन रही है, और घी को यह छोड़ने भी लगाए, तो मैं दे लड़ू भी है न, बहुत अच्छे बनी है, अगर आप बेसन को कम भूनेंगे तो क्या होगा न, आपकी जो लड़ू है न, गले में जाकर चिपकेंगे, गले को पकड़ेंगे, तो आपको अच्छे से भूनना होगा, बेसन को इस बात का ध्यान रखेगा, अब यहाँ दे अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, इसे और भी दानेदार बनानी के लिए हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर मैं ले रही हूँ, थोड़ा सा पानी, उसमें मैंने औरेंज फूड कलर डाला है, ताकि लड़ू को कलर थोड़ा अच्छा है, दो से तीन चमच जादा पानी नहीं डा और गैस को सुलो रखना है, यहाँ देखें, मैंने दो चमच पेले डाल दिया था, दो चमच मैंने और डाल दिया है, तो दो बर गर के पानी इसमें डाला है, पानी डालने से इसमें एकदम दाना सा बनता है, और दाना फूल जाता है, बेसन का दाना होता है, वो फूल जात और गैस ओफ करने के बाद भी आपको इसे थोड़ा सा चलाना होगा, कलर देखिए कितना बढ़िया आ गया है, क्योंकि कड़ाई जो है न हमारी गरम है, अगर आप चाहे तो इसे दूसरे बरतन में निकाल कर छोड़ सकते हैं, मैं क्या कर रही हूँ, इसे इसी में छोड़ू होना चाहिए हमारा ये बेशन का, अब यहां देखिए मैं इसे थोड़ा फैला देती हूँ, और अब देखिए थोड़ा सा ठंडा हो चुका है, यानि कि हलका सा गरम है ये, इतना गरम होना चाहिए, ताकि लड़ू अच्छे से बन सके, और यहां देखिए किस तरह से लिक बूरा इसे ही कहते हैं, काफी लोग मुझसे पूछते हैं कि तगार क्या होता है, बूरा क्या होता है, तो ऐसी तगार भी इसे कहते हैं, बूरा भी इसे ही कहते हैं, तो यहां देखिए, इक दम मार्केट जैसा है, सारी बूरा इसमें डाल देजिए, क्योंकि हमने मापकर ह इसे लिया था पहले और अच्छे से इसे मिला दीजे तो यहां देखें मैं बड़े से चम्मस से थोड़ा मिला रही हूँ और चम्मस से मिलाने के बाद हमें इसे हाथ से मिलाना होगा बड़िया से तो यहां पर देखें मैंने अच्छे से मिला दिया अब इसे हाथों से यहां पर आप फिर से वही गिलास ले सकते हैं और गिलास से अच्छे से रब कर सकते हैं मुझे यह वाला एड़ा बहुत अच्छा लगता है मैं हमेशा इसे करते हुए देखें इस तरह से मिक्स करेंगे ना तो जो भी लंग्स होंगे इसमें सब तूड जाएंगे और यह जो चोटे बड़े जैसे आप बनाना चाहिए बना लीजे और बहुत इजीली लड़ू बन जाएंगे बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगे आपको अगर मान लीजे आपको दिक्कत आ रही है तो आप इसमें दो से तीन चमच घी गरम करके डाल सकते हैं लेकिन इसमें जो मेज क्रिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके और आपको मेरी रेसिपियां कैसे लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बनाएगे बताएगा और यहां पर देखें आप इसे भाई दुछ पर बना सकते हैं या पिर दिवाली के दिन में बना सकते हैं बहुत इजली बन जाते हैं और लड़ू की रेसिपिक कैसे लेगी यह भी बताएगा और आप सभी को धनते रस की हार्दिक्षिप काम नाएग लड़ू देख लीज़े कितना जबर्दस है एकदम दानेदार मुमें घुलने वाला वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद